हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? काफी टाइम से मुझे कमेंट्स आ रहे थे H1 tag missing blogger के ऊपर वीडियो बनाओ और रैंक मैथ के ऊपर ये जो एरर यहाँ पर शो कर रहा है, ठीक है, H1 heading tag, सो इसे कैसे फिक्स करते हैं, कैसे आपको H1 tag यहाँ पर ग्रीन करना है और SEO में आप एक्सपर्ट बनने वाले हो इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद। सो गाइस, मेरा नाम है राज Valtara, आप हो Valtara Explainer चैनल के ऊपर। अगर चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल बटन के ऊपर क्लिक जरूर करना। मैं ऐसे ही वीडियोस लेके आता हूं मेरे भाइयों के लिए। सो गाइस, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि गाइस आप वीडियोस देखते हो सब्सक्राइब नहीं करते हो, ठीक है। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं, let's start it. सो सबसे पहली चीज़ तो हम क्या करेंगे, blogger के हमारे इस ब्लॉग के ऊपर आएंगे। ये मेरे क्लाइंट का ब्लॉग है, मैं एक SEO expert हूँ। मेरे पास काफ़ी ऐसे आ, मेरे सब्सक्राइबर्स आते हैं जिन्हें SEO करना होता है। ट्रिपल नाइन रुपीज़ में मैं SEO करके देता हूँ। उनकी जो वेबसाइट है वो पंद्रह दिन के अंदर मैं रैंक करता हूँ, ठीक है। एडसेंस अप्रूवल चाहिए तो आप मुझसे बात कर सकते हो, SEO करना है तो आप मुझसे बात कर सकते हो, वेबसाइट बनवानी है तो भी आप मुझसे बात कर सकते हो। मैंने खुल्लम खुल्ला Whatsapp Number की लिंक डिस्क्रिप्शन में रखी है, आप वहां से क्लिक करके मुझसे आप बात कर सकते हो। ओके, मेरा सपोर्ट हमेशा रहता है, ठीक है। बस आपको मुझसे, बस आपको हमारे ग्रुप को ज्वाइन करना होगा। ओके, अब बात करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे जो यूजर हैं इन्होंने यहाँ पर एक लोगो ऐड किया है। मैंने कई वीडियो के अंदर बताया है कि आप blogger के ऊपर लोगो ऐड मत करो, क्योंकि आपका H1 tag यहाँ पर मिस हो जाएगा, ठीक है। Blogger का ये जो सॉफ्टवेयर है इसके अंदर आपको लोगो ऐड करने का ऑप्शन तो दिया हुआ है, ठीक है, पर गाइज यहाँ पर H1 tag missing हो जाएगा, ठीक है। जो आपका H1 tag होता है वही आपका मेन टाइटल होता है, ध्यान रखना। सो, इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करें, आपको लोगो हटाना होगा। तो ठीक है, हम जाएंगे लेआउट के अंदर, किसी भी टेम्पलेट के अंदर आपको यहाँ पर हेडर लोगो ये ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। अलग अलग नेम से होता है, कहाँ पर लोगो होता है तो कहाँ पर हेडर लोगो होता है। सो, इसके ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। ओके, जैसे ही आप ये पेज ओपन करते हो तो यहाँ पर आप देख सकते हो इन्होंने एक लोगो लगाया हुआ है। सो, इसे मैं बंद कर देता हूँ लोगो को, और आपको यहाँ पर बिहाइंड टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। सो, मैं इसे यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद मैं सेव बटन के ऊपर मैं क्लिक करूँगा। ओके, अब मैं यहाँ पर आऊँगा और रीलोड करूँगा तो ये जो इमेज है यहाँ से हट के ये वाला टाइटल यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। सो टाइटल यहाँ से मैंने निकाल दिया है। अब हम जाएंगे रैंक मैथ के ऊपर और यहाँ पर एनालाइज बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। सो अब हम यहाँ पर देखने वाले हैं हमारा जो एरर है गाइस वो यहाँ से हट चुका है। आप देख सकते हो H1 tag का जो एरर था वो हट गया है। ओके, सो इस तरह से आप अपने H1 tag के एरर्स को फिक्स कर सकते हो, ठीक है। पर यहाँ पर मैं और एक चीज़ आपको कहना चाहूँगा, किसी किसी के टेम्पलेट के अंदर ये एरर फिक्स नहीं होते। आप इमेज हटाओ, टेक्स्ट हटाओ, ये एरर फिक्स नहीं होगा। सो, इसके लिए आपको मुझसे कांटेक्ट करना पड़ेगा। मैं ट्रिपल नाइन रुपीज़ में कंप्लीट एसईओ करके आपको देने वाला हूँ। सो गाइस, इस वीडियो को आप अगर कंप्लीट देख चुके हो सो आप समझ चुके होंगे कि एसईओ कैसे होता है, कैसे H1 tag को यहाँ पर लाया जाता है। अब इसका बेनिफिट क्या है ये आपको जान लेना है सबसे पहले तो। तो इसका बेनिफिट ये है कि जब तक आप H1 tag को यहाँ पर ग्रीन नहीं करते हो तब तक आपका ब्लॉग रैंक नहीं होगा, ये ध्यान में रखना, क्योंकि आपका सबसे बेस्ट Keyword और सबसे बड़ा Keyword H1 tag होता है। सो गाइस, आज की वीडियो यही तक थी, और अगर नए हो चैनल के ऊपर तो सब्सक्राइब जरूर करना चैनल को। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।